देखो बेटा, वर्ब की दो Forms होती हैं। यहीं पे पहले तो मैं अच्छे से समझाऊं। वर्ब की Forms कितनी बोल रही हूं? दो। मेन वर्ब की Forms होती हैं पांच। जो आप स्कूल में पढ़ते हो ना, three forms of the verb, it is about main verb and we are talking about overall verb. तो ओवरऑल वर्ब की फॉर्म कितनी है? अब फॉर्म का क्या मतलब होता है मैम? वर्ब का रूप बदलना। जैसे मेरे सामने आप बैठे हो, स्टूडेंट हो, यहां से निकलते ही आप फ्रेंड का रोल निभाओगे, घर जाते ही आप सन और डॉटर हो जाओगे, ब्रदर और सिस्टर हो जाओगे। समझ गए? रोल बदल गया। इंसान एक है, जगह और जरूरत के हिसाब से रोल बदलता जा रहा है। तो ऐसे ही वर्ब जब अपने रूप बदलती है जगह और जरूरत के हिसाब से, तो मैक्सिमम कितने बदल सकती है? दो। जब वर्ब अपना रूप बदलती है तो कितने तरीके से बदल सकती है? दो। एक को कहते हैं finite form of the verb और दूसरे को कहते हैं non finite form of the verb. एक क्या है बेटा? फाइनाइट फॉर्म, और दूसरी क्या है बच्चों? Non finite form. अब ध्यान मेरी तरफ रखना, फाइनाइट फॉर्म का मतलब होता है हर वो वर्ब जो अपने आप को सब्जेक्ट और टेंस के हिसाब से बदल ले। फाइनाइट उसे कहते हैं जो अपने रूप में, अपने यूज में चेंज कर लेती है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट और अकॉर्डिंग टू टेंस। सब्जेक्ट और टेंस को देख के जो बदल जाए वो फाइनाइट। सब्जेक्ट और टेंस को देखने के बाद भी जो ना बदले वो नॉन फाइनाइट। साधारण सी भाषा में मैं बहुत बार अपने बच्चे को कहती हूं कि नॉन फाइनाइट का मतलब है जी ढीठ वर्ब। समझते हो? ढीठ, स्टबन, हठी, जिद्दी, मार लो, कूट लो, पीट लो, नहीं तो नहीं है भाई, नहीं बदलूंगा तो मैं नहीं बदलूंगा, अच्छा अच्छा उठा के फेंक दो, टांग तुड़वा लूंगा, बदलूंगा नहीं। तो नॉन फाइनाइट ऐसी वर्ब है, मार लो, कूट लो, पीट लो, सब्जेक्ट बदल लो, टेंस बदल लो, मैं नहीं बदलूंगी। जबकि फाइनाइट क्या कह रही है? सब्जेक्ट बदलोगे तो भी बदल सकती हूँ और टेंस बदलोगे तो भी। कैसे? हमने बेसिक वर्ब में इस तरह के सेंटेंसेस बहुत देखे हैं, he goes to school, yes और नो? कोई मुश्किल सेंटेंस तो नहीं लिखा है बोर्ड पे। अब अगर यहां मैं ही की जगह दे कर दूं तो क्या हुआ? Go to school. पिछली क्लासेस में इतना तो मैं आपको सिखा चुकी हूं, singular subject singular verb, plural subject plural verb. अब अगर हम ध्यान से देखें तो सब्जेक्ट बदलते ही वर्ब बदल गई, यस और नो? अब मैं टेंस बदलूंगी और सब्जेक्ट भी बदलूंगी। She went to school, क्या फिर से हमारी वर्ब बदली? सब्जेक्ट बदला तो भी बदली, टेंस बदला तो भी बदली, यानी कि गो कौन सी फॉर्म है यहाँ पे? फाइनाइट। क्या हमें बात समझ आ रही है? ऐसी वर्ब जो सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग अपने अंदर बदलाव ले आती है, अपने चेंज को स्वीकार करती है, उस फॉर्म को क्या कहते हैं? फाइनाइट। अब अगला क्वेश्चन और ध्यान से देखना।